देश में किसान आंदोलन की आग फिर से तेज होने वाली है किसान नेताओं ने पूरे देश में आंदोलन का एलान कर दिया है आपको बता दे कि पिछने कई महीनों से नए कृशी कानूनों के खिलाफ दिल्ली बॉर्डर पर किसानों का धर्णा प्रदर्शन अब ही जारी है इसे बीच दिल्ली बॉर्डर पर पुलिस का पहरा भी लगतार बढ़ता जा रहा है 6 फरवरी को देश भर में चक्का जाम करेंगे किसान तीनों कृशी कानून को रद करने के लिए देश में 41 किसान यूनियनों ने 6 फरवरी को चक्का जाम करने का एलान किया है किसान मोर्चा के नेत्रत्व में ये चक्का जा दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक किया जाएगा किसानों को कहना है कि सरकार कृशे बिलों को वापस लेने को तैयार नहीं है ऐसे में हम किसानों का प्रदर्शन लगातार जारी रहेगा देश भर के किसानों का भी हमें समर्थन मिल रहा है यूनियन के नेताओं ने आरोप लगाया कि केंद्रिय बजट में भी किसानों की अंदेखी की गई साथी पुलिस पर आरोप लगाया कि प्रदर्शन में आए नौजवानों को परिशान किया जा रहा है बेवज़ उनकी पिटाई और गिरफतारी की जा रही है 26 जनवरी के बाद से किसानों के कई ट्राक्टरों वाहनों को जब्द किया गया है साथी बॉर्डर के आसपास की जगह को पूरी तरह ब्लॉक किया जा रहा है धर्णा स्थल पर बिजली पानी की आपूर्ती और इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है इन सब के विरोध में सैयुक्त किसान मोर्चा ने फैसला लिया है कि 6 फरवरी को देश भर की मुख्य सडकों पर दिन के 12 बजे से 3 बजे तक कोई गाड़ी नहीं चलने दी जाएगी ऐसे में उमीद की जा रही है कि 6 फरवरी को होने वाले चक्का जाम का असर पूरे देश में देखने को मिलेगा किसानों के इस एलान के बाद से ही सिंधू बॉर्डर पर अचानक सुरक्षा व्यवस्था और जादा बढ़ा दी गई है दिली की ओर से 1.5 किलोमिटर तक आम लोगों की आवजाही पर पूरी तरह रोक लगा दी गई है धरना स्थल फ्लाइ ओवर के चारो लेन पर बैरिकेट्स लगाए गए हैं दिली से गाजियाबाद जाने वाली रोड पर विशेश तोर पर 6 लेयर की बैरिकेटिंग की गई है इसमें सबसे पहली और दूसरी लेयर में लोही की बैरिकेटिंग और उसके उपर कटीली तारे तीसरी लेयर में कंकरिट के 3 फुट उचे दो स्लेब को आमने सामने रख कर उनके बीच में लगभग 2 फुट उचाई तक सिमेंट और कंकरिट का मसाला भरा गया है जो 3 फुट उची, 1,5 फुट चौरी दिवार बन गई है इसके बाद के दो लेयरों में लोहे के बैरिकेट्स लगे हुए है फ्लाइ उवर के नीचे की सडक के तिराहा का गाजियाबाद की तरफ जाने वाले रास्ते में भी ऐसी ही बैरिकेटिंग की गई है कंक्रिट के दो स्लैब के बीच में मसाला भर कर दिवार यहां भी बनाई गई है यही नहीं उसी के बगल में खाली पड़ी जमीन पर भी कटीली तारे बिचा दी गई है आपको बता दे कि किसान संगचनों और सरकार के बीच ग्यारत दौर की बातचीत बे नतीजा रही ग्यारवी मैठक में सरकार की तरफ से नई कृशी कानूनों को एक से डेर साल तक स्थगत करने का प्रस्ताव दिया गया था लेकिन किसान न्यूनितम समर्थन मोले की लिखित गारंटी और इन कानूनों को वापस लेने की मांग पर अड़े है लाइट सिटीज के लिए जय भासकर के रिपोर्ट